हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम एप्लीकेशन करेंगे। जैसा कि आप जानते हो कि लॉकडाउन की वजह से स्कूलों में पढ़ाई नहीं हो पा रही, इसलिए अपनी पढ़ाई स्टार्ट करवाने के लिए प्रिंसिपल को पत्र लिखना है। जैसे लिखा हुआ एप्लीकेशन, इसको हम बड़ा भी लिख सकते थे, लेकिन यहाँ छोट थोड़े शब्दों में लिखा हुआ application to arrange online classes during lockdown. Corona virus की वजह से पूरे देश में लॉकडाउन है और आपकी क्लासेज नहीं लग पा रही है, इसलिए आपकी पढ़ाई बहुत बाधित हो रही है। तो प्रिंसिपल को आपने लेटर लिखना है। हो सकता है इसमें ये भी आ जाए कि यू आर अमित या जो भी है, Anita, monitor of class twelfth या टेंथ या eleventh, on behalf of the monitor write an application to your principal to arrange online classes during lockdown. तो किसी तरह भी स्टेटमेंट आ जाए तो आपने लिखना है। ऊपर तो पता आपको टू द प्रिंसिपल, जिस स्कूल को भी लिखना है उसमें दिया हुआ हो स्कूल का नाम तो वही लिखना है, नहीं तो अपनी तरफ से आप लिख सकते हो principal YBVM Sr Sec School Karkadi Jhanwari. उसके बाद subject to arrange online classes during lockdown sir. तो इसमें पूरी क्लास की तरफ से नहीं है, एक लड़का जो भी मॉनिटर है क्लास का या हेड है क्लास का, उसकी तरफ से है ये। I am a student या मॉनिटर ऑफ ट्वेल्थ क्लास, यहाँ आप कोई भी क्लास लिख सकते हो, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं जो भी है, ऑफ योर स्कूल या इन योर स्कूल। मैं आपके स्कूल में बारहवीं क्लास का मॉनिटर हूँ। एज वी नो, जैसा कि हम जानते हैं, और स्कूल हैज़ बीन क्लोज्ड, बंद कर दिया गया है, बंद किया जा चुका है। इज क्लोज्ड भी लिख सकते हो यहाँ पर हैज़ बीन की जगह पर। और school is closed due to corona virus, हमारा स्कूल कोरोना वायरस की वजह से बंद है, तो हैज़ बीन क्लोज्ड भी लिख सकते हो और is closed. We are not able to attend the classes या we can not attend the classes. We are not able का मतलब भी वही है कि हम क्लास अटेंड नहीं कर सकते या हम क्लास अटेंड करने में असमर्थ हैं, या we can not attend the classes. Our study is suffering a lot, हमारी जो पढ़ाई है वो काफ़ी सफरिंग हो रही है। ए लॉट ऑफ माने काफ़ी, हमारी पढ़ाई काफ़ी सफरिंग है, यानी उस पर काफ़ी असर पड़ रहा है।
टू मंथ्स हैव पास्ड दो महीने बीत चुके हैं एंड our classes या our syllabus has not started yet now और हमारा जो सिलेबस है या हमारी क्लास जो है वो अभी तक शुरू नहीं की हुई है या की गई। टू मंथ्स हैव पास्ड दो महीने बीत चुके हैं। एंड our classes भी लिख सकते हो यहाँ पर और सिलेबस भी। अगर सिलेबस लिखोगे तो हैज़ नॉट लिखना पड़ेगा और क्लासेस लिखोगे तो या क्लास लिखो तो भी हैज़ not classes लिखोगे तो have not started yet now अब तक हमारी क्लास शुरू नहीं हुई। एज you know जैसा कि आप जानते हैं we have board examinations this year जैसा कि आप जानते हैं, इस साल हमारा बोर्ड की परीक्षा है। सो, इसलिए इट इज़ वेरी नेसेसरी या it is very important to complete ये बहुत ज़रूरी है to complete our syllabus in time इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि समय पर हमारा सिलेबस पूरा किया जाए। I request you मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ on behalf of my class मेरी क्लास की तरफ से to arrange online classes for all subject सभी क्लासों की ऑनलाइन पढ़ाई शुरू करने के लिए। तो थैंकिंग you yours obediently यहाँ नाम, यहाँ आपका क्लास और रोल नंबर या डेट। तो इस प्रकार आप लोगों ने ये लेटर अपनी कॉपी में लिखना है और याद करना है। ये एक्स्ट्रा क्लासेस का लिखते हैं ना किसी सिलेबस के, हमारा सिलेबस अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है, उसी तरह ये online classes वाला भी उसी तरह से है। तो आप और कहीं से भी लिख सकते हो, ये आपको ठीक लगे तो आप इसमें से भी लिख सकते हो। तो ये लेटर आप लोगों ने कॉपी में लिखना भी है और याद भी करना है। कुछ लाइनें आप अपनी तरफ से और भी लिख सकते हो, कुछ वर्ड्स भी चेंज कर सकते हो, इस लेटर को और बड़ा भी कर सकते हो, इस लेटर को छोटा भी कर सकते हो, ये आपकी मर्जी है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you.